शुरी नगर में आईनोक्स थेटर में वेलकम टू कश्मीर नामक पहली कश्मीरी फिल्म कल रिलीज हुई ये कश्मीरियों के जीवन पर आधारित इस्थानिय लोगों द्वारा बनाई गई पहली बॉलिवुद फिल्म है इस फिल्म को बाद में भारत और अंतरास्टी प्लैटफॉर्म पर रिलीज किया जाएगा ये फिल्म कश्मीर के लोगों के सामने आने आने वाले मुद्दों और कश्मीरियों और जम्मु कश्मीर पुलिस बलकी यतार्तवादी छवी को दर्शाती है इस कश्मीरी फिल्म के प्रती दीवानगी को दर्शाते हुए फिल्म का पहला शोप खचा-कच भरा हुआ था इस फिल्म को मुख्यरूप से कश्मीर और उसके आसपास की खूबसूरत इस्थानों जैसे सोपोर, वातला, वुलर और अन्य जगों पर शूट किया गया ये फिल्म भारती फिल्म उद्योग में कश्मीरी गायकों, संगीतकारों और अन्य स्थानिय कलाकारों के लिए भी एक मील का पत्थर है पर शूब बोड देख रहे हैं, हाउस फुल रहा है हमारा है, तो लोगों को बहुत अच्छी लगी, इस्पेशली इसमें जो कश्मीरी एलिमेंट्स थे, जो कश्मीर को ब्यूटिफुली दिखाया गया है, बहुत खुबसूरती से दिखाया गया है, और जो कश्मीर के गा हो के लोग बहुत पिक्चरें बनाएंगे यहाँ पर, सच जैसे कि हमने देखा यहाँ पे 100% एक कश्मीरी फिल्म बन रही है, और 100% जो लोग इसमें हैं, वो कश्मीर से हैं, जो काम कर रहे हैं, वो कश्मीर से हैं, सो ओविस्सी रोजगार तो बढ़ेगा सच, यह पहली ऐ आपको बताओं, इस फिल्म में जितने भी आर्टिस्ट हैं, 100% वो कश्मीरी है, तो यह तो पहली बात हुई, सेकंड हमने शूट कश्मीर में किया है, दूसरा वही हमारे लोकल आर्टिस्ट अब प्रोमोट हो रहे हैं, बॉलिवुड में, इंटरनेशनली प्रेटफरम पे तो मैंने इसका ट्रेलर भी यहां पे देखा था, तो मुझे बहुत अच्छा लगा वो ट्रेलर फिल्म में यहां के जो लोकल आर्टिस्ट हैं, वो काम करते हैं, वो ज्यादा तर इसमें ड्रग पे काम किया गया है, इस मुवी में जो ड्रग पे काम किया गया है, कि ड्रग कैसे यहां पर ज्यादा हुआ है तो जेके पुलिस कैसे काम कर रही है उसको ख़तम करने के लिए तो बहुत अच्छी मूवी